सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Herbag world hindi को और बेल आइकॉन को दबाएँ ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।
ये है C P P काऊ पेड पिट खाद। बायोडायनेमिक एग्रीकल्चर में इस खाद का उल्लेख है, इस खाद की तकनीक आई है। ये जो एक गड्ढा है, इसमें 60 किलो गाय का ताज़ा गोबर होता है। इस गोबर में बीडी 501, 502, 503 ऐसे 509 तक है ना, ये जो है प्रिपरेशन इसमें डाले जाते हैं।
आठ तक रहते हैं।
और,
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Herbag world hindi में। और आप सभी लोगों को मैं बोलना चाहूँगा कि इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अन्यथा लाइक ना करें। और, और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कुछ लोग हैं जो भाई लोग बोलते हैं कि भैया आप लोग बहुत ज़्यादा प्रमोशन करते हो या ये सब करते हो, तो भाई किसी के पास किसी के लिए टाइम नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो बिल्कुल आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अच्छी ना लगे तो कोई बात नहीं, मगर गलत कमेंट ना करें और कृपया गाली ना दें। एक दो लोगों ने गाली दी और मैं उन लोगों से बोलना चाहूँगा कि गाली ना दें। किसी की मेहनत, अगर कोई मेहनत से वीडियो बना रहा है, आपको अच्छी नहीं लगती तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग ना करें। और जैविक खेती के लिए हम हमेशा अच्छी अच्छी वीडियोस आप लोगों को देते रहेंगे और हम अपना सपोर्ट ज़रूर दें, सहयोग करें अपना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें और सीख सकें। जो भी चीज़ें आपको, जिस भी तरीके की वीडियो आपको देखना है उसके लिए कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आप लोगों को अच्छी वीडियो अवेलेबल करा सकें। कोशिश कर रहे हैं हम भी कि आप लोगों को अच्छी अच्छी वीडियोस हमारे चैनल के माध्यम से मिले, तो इसीलिए आप सभी लोग अच्छे कमेंट करें, गलत कमेंट ना करें और सहयोग करें, अन्यथा कोई बात नहीं। और आप सभी लोगों से मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी ट्रेनिंग की वीडियो को नहीं देखा है तो कृपया ट्रेनिंग की प्रोग्राम की पूरी वीडियो देखें। आप लोगों को जैविक खेती के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जैविक जीवन शैली और जैविक खेती आप किस प्रकार कर सकते हैं। अपना सपोर्ट हमेशा इसी तरह बनाए रखें। जय हिंद। वीडियो शुरू करते हैं।
और ये तीन महीने में बनकर तैयार हो जाता है। ये बिल्कुल चाय पत्ती जैसी मुलायम हो जाता है।
शनिवार को
फिर इसमें बिवेरिया बेसियाना, वर्टिसिलियम सहित बहुत से जीवाणु आते हैं, है ना, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास के जीवाणु ये इसमें तैयार हो जाते हैं। तीन किलो प्रति एकड़ इसका खेत में डाला जाता है। हाँ, कोई भी गोबर खाद में मिलाकर फेंक दो या दो किलो प्रति जो है 200 लीटर पानी में मिलाकर घोल बनाकर और छान कर स्प्रे कर दो।
जी।
इसको बोलते हैं सीपीपी, काऊ पेड पिट।
पाँच तीन में बना है,
अच्छा
पाँच तीन दो हजार अठारह में, वो सात तीन दो हजार अठारह में बना।
अच्छा, हाँ। और आज है जो है तेईस मार्च 2018।
ये कीट नियंत्रक बन रहा है इसमें। गौमूत्र कलेक्शन, ये तांबा छाछ का प्रिपरेशन तैयार हो रहा है। ये बिल्व रसायन तैयार हो रहा है। तो एक ही फल है राजेंद्र जी, एक ही पौधा है।
है? हाँ एक ही पौधा है।
कितने फल आए इसमें?
अरे इसमें तो शुरुआत उस समय तो इतने फल थे कि कोई गिन नहीं पाता था इसको। गिनती नहीं होती थी उस समय।
मतलब क्या हज़ार के आसपास फल आए?
हाँ अब लगभग उतनी मान लें कि गिनती नहीं हो पाती थी। फल पत्ते से ज़्यादा फल थे इसमें। जितने पत्ते उतने फल।
ये इनका जो है
इसमें लेयर बाई लेयर जमाते जाते हैं। घास गोबर प्रेशर जो कुछ हो लेयर बाई लेयर जमाने के बाद उसको ढक देते हैं छाप देते हैं छाप करके एयर टाइट कर देते हैं और एस नाइन डाल देते हैं जो बनता है ना किसी कौन से बनता है बनता है उसमें से एक लीटर डाल देते हैं इसमें घोल के।
हाँ जो सीपीपी खाद अभी हम बता रहे थे तो बिल्कुल ये भी कंपोस्ट बन जाता है।
कंपोस्ट बन जाता है। तो बहुत बड़ा वो मिलेगी आपको।
ये एस नाइन के प्रिपरेशन भी बन रहे हैं। ये वर्मी कंपोस्ट खाद बन रहा है।
जी।